आजकल के जमाने में वाट्सेप सिर्फ सोचल विडिया नहीं बल्कि लोगों की रोजमर्रा की जिन्दगी का एक एहम हिस्सा बन गया है पर इसी वाट्सेप को लेकर केंद्र सरकार ने एक बड़ा फैसला लिया है सामने आई एक जानकरी के अनुसार ग्रुव मंतरा लेकी शाखा इंडियन साइबर क्राइम कॉर्डिनेशन सेंटर में सत्रा सु स्काइप आईडी और उनसट हजार वाट्सेप खातों की पहचान की है जिनने ब्लॉक किया जाएगा क्योंकि इन अकाउंट्स का इस्तेमाई डिजिटल फ्रॉड और डिजिटल अरेश जैसे गैर कानोनी कामों के लिए हो रहा था केंद्रिय ग्रोह राज्यमंत्री बंडी संजे कुमार ने पार्लिमेंट में दी जानकरी के अनुसार 2021 में इंडियन साइबर क्राइम कोर्डिनेशन सेंटर के तहट शुरू की गई सिटीजन फाइनशेल साइबर फ्रॉड रिपोर्टिंग और मैनेजमेंट सिस्टीम फाइनशेल फ्रॉड रोकने में मदद करती है जिसकी वज़ा से अब तक 9.94 लाग से अधिक शिकायतों से 3,431 करोड उपए बचाए गए है वही पूलिस अधिकारियों द्वारा दी गई जानकरी के अनुसार 15 नवंबर 2024 तक सरकार ने 6.9 लाग से अधिक सिमकार और 1.32 लाग आयमिया ब्लोक कर दिये है हाल के दिनों में डिजिलल अरेस्ट, साइबर क्राइम जैसे मामलों में स्पूफ कॉल यानि धोकादड़ी वाले कॉल्स का इस्तेमाल बड़े पहमाने पर किया जा रहा है इन कॉल्स की पैजंग करने और उन्हें ब्लोक करने के लिए एक सिस्टिम सरकार द्वारा बनाई जा रही है ऐसी जानकारी गुरूर राज्यमंत्री बंडी संजे कुमार ने दी है इसके अलावा इंडियन साइबर क्राइम कॉर्डिनेशन सेंटर में एक रत्यादूनिक साइबर फ्रॉड मिटिकेशन सेंटर भी स्तापित किया गया है जिसकी वज़े से बैंक, वित्तिय संस्ता, पेवेंट अग्रिगेटर, आईटी मंध्यस्तर, टीएसपी, राज्य और केंद्र सरकार की कानुन प्रवर्तन एजेंसिया मिलकर साइबर क्राइम पर रोक लगा सकेंगी साइबर क्राइम को काबू में लाने के लिए सरकार ने उठाई इस कदम के बारे में आपको क्या रगता है हमें कमेंट करके ज़रूर बताए और ऐसी वीडियोज के लिए जुड़े रहे, MB Live से